So hello everyone, I hope you all are doing good. मेरा नाम है Mohit Chauhan और इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं Everything About UPSC. एवरीथिंग मतलब एवरीथिंग। अगर आपको किसी भी टाइप की जानकारी चाहिए यूपीएससी से रिलेटेड, जब आप एग्जाम की तैयारी करना स्टार्ट करें, इवन आप बिल्कुल इनिशियल स्टेज पे और आप सोच रहे हैं, आप जानकारी ले रहे हैं यूपीएससी के बारे में, IAS एग्जाम के बारे में, सिविल सर्विसेज एग्जाम के बारे में, ये कुछ 3 से 4 वीडियोस रहेंगी जिसमें सारी जानकारी मिलेगी फ्रॉम यूपीएससी। यूपीएससी एक्चुअली है क्या, सिविल सर्विसेज एग्जाम्स क्या होते हैं, IAS एग्जाम क्या है, IPS कैसे बनते हैं, ias kaise banate hain, क्या इसके लिए कोई और अलग से एग्जाम होता है, अगर आपको फॉरेन सर्विसेज में जाना है तो आप वहां पे कैसे जा सकते हैं। बहुत अच्छे से डिटेल्ड में एक एक चीज आपको यहाँ पे बहुत अच्छे से बताई जाएगी। इंपॉर्टेंट किसके लिए है ये वीडियो? ये वो सभी लोग जो 2023, 2024, 25 या फिर उसके बाद कभी भी यूपीएससी का एग्जाम देना चाहते हैं और वो यहाँ पे नॉलेज गेन करना चाहते हैं कि यार ये यूपीएससी के एग्जाम के लिए स्टार्टिंग कहाँ से होती है, क्या पूरा प्रोसेस होता है, कितना लंबा समय लगता है। तो मैं यहाँ पे आपको सारी चीजें बताऊंगा। हम स्टार्ट करते हैं एकदम हिस्टोरिकल बैकग्राउंड से। अब देखो, हिस्टोरिकल बैकग्राउंड की बात करें तो यूपीएससी स्टार्टिंग से नहीं था। देखो, सिविल सर्विसेज जो है वो बहुत पहले से चलती आ रही है, जब से ईस्ट इंडिया कंपनी इंडिया में आई थी। अब ईस्ट इंडिया कंपनी क्या थी? एक ब्रिटिश कंपनी थी, उनको काम करने के लिए कुछ लोग चाहिए थे, तो वो ब्रिटिश गवर्नमेंट के द्वारा अपॉइंट किए जाते थे ईस्ट इंडिया कंपनी के लिए। अब धीरे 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 मॉडर्न सिविल सर्विसेज का जन्म हुआ इन 1853। ये एक एक्ट था जो ब्रिटिश गवर्नमेंट के द्वारा लाया गया था 1853 में, जिसको बाद में 1854 में और 1855 से ये आपका एग्जाम स्टार्ट हो जाता है, मतलब as a civil services exam, जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम आज की डेट में आप देखते हैं। अब इनिशियली आईसीएस जो है, that is Indian civil services के नाम से ये फेमस था। और ये कहां पे लिया जाता था एग्जाम? ये एग्जाम लिया जाता था लंदन में। उस टाइम पे इन 1855 जब ये इसके एग्जाम पहली बार कंडक्ट कंडक्ट हुए, तो उस टाइम पे मतलब जो अपर लिमिट थी, एज लिमिट थी, that is 23, और जो लोअर लिमिट थी that was 18। 18 साल से लेके 23 साल तक के बच्चे उस टाइम पे एग्जाम दिया करते थे। और आप सोचिए इंडियंस के लिए कितना ज्यादा मुश्किल रहा होगा कि यार 18 साल की उम्र में अपने घर से बाहर निकलना, सिविल सर्विसेज के लिए तैयारी करना, और उसके बाद by the end of 23rd आपको यहाँ पे एग्जाम भी क्लियर करना है। 1864 में फर्स्ट इंडियन सत्येंद्रनाथ टैगोर ने यहाँ पे ये एग्जाम क्लियर किया। पहले इंडियन बने जिन्होंने ये एग्जाम क्लियर किया। Who was Satyendranath Tagore? He was the brother of Rabindranath Tagore. अब धीरे धीरे और भी चेंजेस आए। फिर आपकी जो इंडियन सिविल सर्विसेज थी वो धीरे धीरे आपकी फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन बना, ठीक है। उसके बाद वो प्रोविंशियल पब्लिक सर्विसेज कमीशन बना। और 1950 में जब इंडिया की आज़ादी हुई, 26 जनवरी 1950 में जब कॉन्स्टिट्यूशन लागू हुआ, तब ये फेडरल पब्लिक सर्विस कमीशन बन जाता है आपका यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन।
यूपीएससी कोई एग्जाम नहीं है, यूपीएससी इज अ कमीशन जो एग्जाम कंडक्ट करवाता है। बहुत सारे तरीके के एग्जाम कंडक्ट करवाता है यूपीएससी, एक दो दो चार एग्जाम कंडक्ट नहीं करता। There are n number of exams जो यूपीएससी कंडक्ट करवाता है। बहुत सारी पोस्ट हैं, बहुत सारे लेवल्स हैं, बहुत सारे टाइप ऑफ जॉब्स हैं जिनके लिए यूपीएससी एग्जाम कंडक्ट करवाता है। ठीक है, तो इतना आपको, आपको क्लियर हो गया कि यूपीएससी का जन्म कैसे हुआ। अब यूपीएससी टोटल जो अपना मेन एग्जाम है, हम सिविल सर्विसेज एग्जाम की यहाँ पे बात कर रहे हैं, Union Public Service Commission ये टोटल तीन टाइप के एग्जाम लेता है, तीन टाइप की टोटल पोस्ट निकालता है। पहला होता है all India services. As the name suggest, ये सर्विसेज पूरे इंडिया में लागू होती हैं, ऑल्दो सारी सर्विसेज होती हैं बट इनका स्कोप ज़्यादा बड़ा है क्योंकि इंडिया में क्या है, बहुत ज़्यादा डाइवर्सिटी है, तो ये सर्विसेज पूरे इंडिया में एक तरीके की होमोजेनिटी मेंटेन करते हैं ताकि वो गवर्नमेंट की नीतियों को एक जैसा इंप्लीमेंट कर सके पूरे इंडिया में। ऐसी टोटल तीन सर्विसेज हैं। पहली है आपकी इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज, दूसरी है इंडियन पुलिस सर्विसेज, तीसरी है इंडियन फॉरेस्ट सर्विसेज। फिर इसके बाद आ जाती हैं group A jobs. Group A job कौन सी होती हैं? Indian foreign services, Indian audit and account services, civil account services, corporate law, defence account, defence estate, information services, ordnance factories, communication, postal से रिलेटेड जितनी भी सर्विसेज हैं। फिर उसके बाद रेलवे से रिलेटेड तीन चार सर्विसेज आ जाएंगी, railways accounts, personnels, traffic and railway protection force, RPF जिसे आप जानते हैं, बहुत ज़्यादा बड़े बड़े काम करती रहती है आरपीएफ, बहुत सारे लोगों को बचाना, चोरी रोकना, आपको पता है, मतलब जितनी भी रेलवे से सिक्योरिटी से रिलेटेड जितने भी इश्यूज होते हैं वो आरपीएफ संभालता है। देन उसके बाद इंडियन रेवेन्यू सर्विसेज बहुत अच्छी जॉब है, अगर आप इकोनॉमिक्स से हैं, अगर आप अकाउंट बैकग्राउंड से हैं तो आप इंडियन रेवेन्यू सर्विसेज के बारे में भी सोच सकते हैं। इंडियन ट्रेड सर्विसेज अगेन बहुत अच्छी जॉब है, ठीक है। फिर ग्रुप बी जॉब की बात कर, करें अगर हम यहाँ पे, आर्म्ड फोर्सेस, अगर देखो आपको इन जॉब्स के बारे में डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन चाहिए कि सर हमें डिफेंस सर्विसेज के बारे में ज़्यादा अच्छे से जानना है, इनके रोल क्या होते हैं, किस टाइप के काम करते हैं, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में लिख के बता सकते हैं कि जी सर इसके बारे में बता दीजिए। चलो ठीक है, ग्रुप बी जॉब की बात करें, ग्रुप बी जॉब आपकी आर्म्ड फोर्सेज हो गई, डेनिक्स हो गई, डेनिप्स हो गई, Pondicherry civil services, Pondicherry police services, इस टाइप की सर्विसेज जो हैं ये आ जाती हैं आपकी ग्रुप बी जॉब्स में। फिर उसके बाद आ जाती है एजुकेशनल क्वालिफिकेशन। एजुकेशनल क्वालिफिकेशन में सबसे इंपॉर्टेंट है आप बैचलर डिग्री आपके पास होनी चाहिए। अब वो बैचलर्स डिग्री आपके पास बीए हो सकती है, बीटेक बीटेक हो सकती है, बीबीएम हो सकती है, बीकॉम हो सकता है, कुछ भी आपके पास, कोई भी आपके पास बैचलर्स डिग्री आप ये एग्जाम दे सकते हैं। एक क्वेश्चन आता है बहुत बार स्टूडेंट से कि सर मैं लास्ट ईयर में हूँ, सर मैं लास्ट ईयर हमारा ख़त्म होने वाला है, तो क्या हम फॉर्म भर सकते हैं इस साल? जैसे कि मैं आपको अभी रिसेंट एग्जाम्पल देख सक-, देता हूँ, दो हज़ार बाईस चल रहा है, दो हज़ार बाईस का फेब्रवरी चल रहा है, फरवरी में पोस्ट निकल चुकी है यूपीएससी की। अब वो स्टूडेंट जो अपने तीन साल से मेहनत कर रहे थे कि हम भी यार यूपीएससी का एग्जाम देंगे, पर उनकी बैचलर्स क्लियर नहीं हुई है, तो क्या वो एग्जाम दे सकते हैं? जी हाँ, थर्ड ईयर के स्टूडेंट जो इस टाइम पे फाइनल ईयर में है, थर्ड ईयर या फोर्थ ईयर के स्टूडेंट जो फाइनल ईयर में है, मतलब बीए होगा तो थर्ड ईयर होगा, बीटेक होगा तो फोर्थ ईयर होगा, अगर आप अपने फाइनल ईयर में हैं तो आप ये एग्जाम दे सकते हैं। इसमें यूपीएससी हर साल अपने जो नोटिफिकेशन निकालता है उसमें एक डेट निकालता है कि उससे पहले आपको अपनी ग्रेजुएशन पूरी करनी है। वो डेट अराउंड अगस्त सितंबर के अराउंड होती है, अगस्त अक्टूबर इस टाइप के अराउंड होती है। तो डेफिनेटली तब तक आपके एग्जाम रिजल्ट आ जाते हैं और आप एग्जाम क्लियर कर देते हैं। तो आपका ये क्या है, आप इसमें एग्जाम दे सकते हैं, मतलब बैचलर्स डिग्री आपके पास होनी चाहिए। परसेंटेज का क्राइटेरिया है नहीं, कोई परसेंटेज का क्राइटेरिया नहीं है, आपकी कितनी भी परसेंटेज हो आप ये एग्जाम दे सकते हैं। फोर्टी परसेंट पासिंग मार्क्स होते हैं किसी भी यूनिवर्सिटी में, तो आप फोर्टी परसेंट से ऊपर हैं तो आप ये एग्जाम दे सकते हैं। नाउ इसके बाद कुछ और पैरामीटर्स हैं जिस पे यूपीएससी बोलता है कि आपको ये तो फुलफिल करने ही होंगे अगर आप एग्जाम देना चाहते हैं। पहली बात, एज लिमिट आपकी इक्कीस वर्ष से ऊपर होनी चाहिए और बत्तीस वर्ष से कम होनी चाहिए। क्या ये सभी स्टूडेंट्स के लिए है? जी नहीं, बट एक नॉर्मल क्राइटेरिया जनरल स्टूडेंट्स के लिए इक्कीस टू थर्टी आपका दे रखा है, इक्कीस साल आपकी उम्र होनी चाहिए। Number of attempts, number of attempts general category और इकोनॉमिकली वीकर सेक्शंस के लिए होते हैं छः। छः अटेम्प्ट आप देख सक, दे सकते हैं इक्कीस से बत्तीस तक की अपनी आयु के बीच। नौ अटेम्प्ट ओबीसी दे सकता है, एससी एसटी बच्चे अटेम्प्ट दे सकते हैं कितने भी, उनकी आयु सीमा तय करी गई है, वो मैं अभी आपको आगे बताता हूं। नेशनैलिटी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। अगर आप नेपाल में बैठ के ये वीडियो देख रहे हैं या भूटान में बैठ के ये वीडियो देख रहे हैं तो ये टॉपिक आपके लिए इंपॉर्टेंट है, ये वाली लाइन। नेशनैलिटी में ऑल इंडिया सर्विसेज जो है वो सिर्फ तीन है, Indian administrative services, Indian police services and Indian forest services. अब इसके बाद देख रहे थे हम एज लिमिट, किस कैटेगरी को क्या एज लिमिट दी गई है। वैसे तो नंबर ऑफ अटेम्प्ट्स फिक्स किए गए हैं, बट कैटेगरी वाइज इसमें कुछ डिफरेंशिएशन है। जनरल कैटेगरी बत्तीस साल तक एग्जाम दे सकती है और छः अटेम्प्ट्स दे सकती है। इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन के लिए भी सेम क्राइटेरिया है। ओबीसी के लिए यहाँ पे चेंजेस किए गए हैं। ओबीसी कम्युनिटी के बच्चे थर्टी फाइव ईयर्स ऑफ एज तक ये एग्जाम दे सकते हैं। नाइन टोटल अटेम्प्ट्स वो दे सकते हैं, इक्कीस से पैंतीस के बीच में नाइन अटेम्प्ट्स वो यहाँ पे दे सकते हैं। एसटी कम्युनिटी के लिए और ज़्यादा रिलैक्सेशन है, थर्टी सेवन अपनी वो एज तक यहाँ पे एग्जाम दे सकते हैं और उसके साथ उनके पास अनलिमिटेड अटेम्प्ट है। अब इसमें भी आप समझ पाएंगे कि जब थर्टी सेवन लास्ट दे रखी है तो अनलिमिटेड नाम की कोई चीज़ नहीं है। यहाँ पे वो स्टूडेंट 21 से लेके 37 तक कितनी भी बार एग्जाम दे सकते हैं, जितनी बार यूपीएससी कंडक्ट करेगा। डिफेंस सर्विसेज पर्सनल्स की बात करें, जो डिफेंस सर्विसेज में गए थे but because of any issues या फिर एनी हैपनिंग्स या फिर गवर्नमेंट पॉलिसीज़ की वजह से मान लीजिए वो वहाँ से वापस आ जाते हैं, तो 35 ईयर्स तक वो एग्जाम दे सकते हैं, 9 अटैम्प्ट्स उनके पास रहेंगे। और पीडब्ल्यूडी स्टूडेंट्स मतलब पर्सन विद बेंचमार्क डिसेबिलिटीज़ या फिर आप बोल सकते हैं स्पेशली एबल्ड लोगों के लिए 35 एज और 9 अटेम्प्ट्स, आप 35 साल तक 9 अटेम्प्ट्स यहाँ पे दे सकते हैं। इससे रिलेटेड अगर आपको कोई भी क्वेश्चन है, do write me in the comment box. ये वीडियो के बाद एक और वीडियो आपको आई बटन में भी इसका लिंक मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। उस वीडियो में आप जान पाएंगे कि पूरा यूपीएससी का क्या प्रोसेस होता है, यूपीएससी में टोटल नंबर ऑफ स्टेजेस कितनी होती हैं, कितने सब्जेक्ट्स होते हैं, कौन-कौन से सब्जेक्ट्स होते हैं, कितने पेपर होते हैं, किस स्टेज में कितने एग्जाम्स होते हैं, वो सब मैं आपको बहुत अच्छे से बताऊंगा, इन डेप्थ बताऊंगा, किस सब्जेक्ट के लिए क्या पढ़ना होता है वो सब बताएंगे। फिर उसके बाद हम बुक से रिलेटेड वीडियोस लेकर आएंगे। सिलेबस मैं आपको बताऊंगा, इंडिया में, पूरे इंडिया में यूट्यूब कम्युनिटी में इससे बढ़िया सिलेबस जो मैं कवर करूंगा, उससे बढ़िया syllabus I can bet you किसी ने नहीं कवर कर रखा होगा। एक एक छोटी छोटी चीज हम कवर करेंगे सिलेबस से रिलेटेड। सिलेबस हर एक टॉपर बोलता है कि सिलेबस जो है वो आपको ऑन फिंगर टिप्स होना चाहिए, मतलब भाई एकदम रटा हुआ होना चाहिए। रटन विद्या अपनी तेज कर लो, यूपीएससी में बहुत काम आती है, बहुत चीज़ें रटनी है, ठीक है। तो सिलेबस को ए टू जेड कवर करेंगे। सिलेबस आपको मिल जाएगा हमारी वेबसाइट पे, the aspirants club dot com आपको वेबसाइट मिल जाएगी। बहुत सारे फ्री इनिशिएटिव हम वहाँ पे चला सकते हैं, आप वहाँ पे भी जाके एनरोल कर सकते हैं, फ्री है, जाके एनरोल कर लो, ठीक है। अगर किसी को कुछ मिल रहा है कि सर रेट लिखा हुआ है तो मुझे कॉन्टैक्ट कर लो, नंबर दे रखे हैं, कॉन्टैक्ट कर लीजिए, फ्री करवा देंगे, कोड आपको मिल जाएगा, आप यूज़ कर पाएंगे। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है डू सब्सक्राइब। अगर आप यूपीएससी से रिलेटेड कोई भी इंफॉर्मेशन चाहते हैं, प्रिपरेशन से रिलेटेड कोई भी स्ट्रेटेजी चाहते हैं, just subscribe the channel, click the bell icon और आपके पास वीडियो हमारी सबसे पहले पहुंचती रहेंगी। चलिए bye bye, take care, have a great day, thank you, जय हिंद।